हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल VEER science project में। तो अभी आप जो चेजर मशीन देख रहे हो ये दीपावली में मैंने बनाई थी और आप लोगों को इसका सर्किट डायग्राम और इसकी डिटेल्स के बारे में जानकारी चाहिए थी, जिसका आप लोगों ने मुझे मैसेज भी डाला था। तो आज इसका पूरा सर्किट डायग्राम ही डिटेल्ड यहाँ पे आपको डिस्क्राइब करूँगा, कैसे क्या करना है, कैसे काम करता है, सारी चीज़ें बताऊँगा। और ऑपरेटिंग देख रहे हो कि मतलब बिना प्रोग्रामिंग ये कितना ज़बरदस्त है। तो छोटा सा इंट्रो देन शुरू करते हैं इसे बनाना। बनाने का मतलब सर्किट डायग्राम भाई पूरा एक्सप्लेन करते हैं। देन ये देखिए हमारे पास सर्किट डायग्राम रखा हुआ है, जो अभी कलर नहीं किया मैंने। इसमें हमारी आईसी कौन कौन सी लगी हुई है मैं आपको सारी चीज़ें दिखाता हूँ, समझो आप। ये ट्रिपल फाइव आईसी है जो टाइमर के लिए हमारी लगी हुई, दो ट्रिपल फाइव और एक seven zero seven four H C five nine five shift register, ठीक है। तो अब सारे मैकेनिज्म इसके और सारे सेटअप्स मैं बताता हूँ आपको। पहली आईसी हमारी क्लॉक पल्स का काम करती है, देन दूसरी वाली भी क्लॉक पल्स का काम करती है। बट Shift register पे ये काम कैसे कैसे करता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आप कनेक्शन देख लो कि आईसी पाँच सौ पचपन का कनेक्शन क्या करना है। तो आठ नंबर हमारा पॉजिटिव होता है, देन चार नंबर हमारा रीसेट होता है। तो पहले हमने पॉजिटिव का तार खींचा हुआ है कि इस आईसी के ऊपर सप्लाई जाए, देन यही पॉजिटिव सप्लाई हम अपनी दूसरी आईसी पे भी ले जा रहे हैं। आठ और चार को मेंशन कर रहे हैं एक साथ, मतलब दोनों आईसी के ऊपर हमारी सप्लाई चली गई, ठीक है। तो दोनों को पॉजिटिव मिल गया। देन हमारी अब 595 जो Shift register है इसको भी पॉजिटिव की सप्लाई चाहिए, तो इसका जो कनेक्शन है हमारा दस नंबर पिन भी हमारी पॉजिटिव होती है इसकी, तो इसको भी एक ही लाइन में जोड़ दिया है, मतलब सारा सीक्वेंस में आ गया है। देन सोलह नंबर भी हमारी पॉजिटिव होती है, तो इसको भी पॉजिटिव दे दिया हमने। तो हमारी चारों आईसी, सॉरी तीनों आईसी का जो पॉजिटिव कनेक्शन है वो बिल्कुल एक तरीके से हो गया है। देन ये हम आउटपुट निकाल के आपको दिखा रहे हैं, यहाँ पे प्लस वी लिखा हुआ है, मतलब यहाँ पे वोल्टेज आएगा हमारा फाइव वोल्ट तक देना है, थ्री से फाइव, ठीक है। देन क्लॉकिंग का जो काम है, दोनों का क्लॉकिंग अलग अलग है इसकी, उसी के अकॉर्डिंग ये पूरा सिस्टम शिफ्ट करेगा, उसी के ऊपर चलेगा। और थोड़ा सा कलर जो थोड़ा सा आपको काले पीले नीले दिख रहे हैं वो एक्चुअली थोड़ा सा लो क्वालिटी में हो गया था वीडियो, इसलिए उसको मतलब मैंने एडजस्ट किया ताकि आपको डायग्राम ज़्यादा अच्छा दिखे, हाथ भले ही ना दिखाई पड़े मेरा या बगल बगल की चीज़ें। तो आगे चलते हैं। तो अब इसको निगेटिव सप्लाई देनी है, तो पिन नंबर एक जो होती है ट्रिपल फाइव की निगेटिव होती है, तो दोनों देखिए हमने निगेटिव एक साथ शॉर्ट कर दिया है, मतलब दोनों पिनों को निगेटिव दे दिया। यही सर्किट डायग्राम देख के हमने पूरा सर्किट बनाया हुआ था जो आपने देखा। देन 595 का जो हमारा सर्किट है उसकी पिन नंबर तेरह और पिन नंबर आठ ये भी निगेटिव है, इनको भी हमने निगेटिव में दे दिया है। तो निगेटिव का सिस्टम हमारा यहाँ पे हो गया इनडायरेक्टली कंप्लीट, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे क्या समझते हैं। ये कैपेसिटर जो हमारा लगा हुआ है ट्रिपल फाइव आई सी पे, ये क्लॉक की स्पीड को कम ज़्यादा करने के लिए लगा है, मतलब इसकी चार्जिंग और डिस्चार्जिंग जितना छोटा कैपेसिटर होगा उतनी तेज़ ही चार्ज डिस्चार्ज होगा, और जितना बड़ा होगा उतनी तेज क्या कहते हैं, मतलब उतना ही टाइम ये क्लॉक जनरेट करने में लगेगा। क्लॉक का मतलब प्लस और माइनस, मतलब एक टाइम पे ये प्लस करता है एक ही पिन को, आउटपुट को, और देन एक ही टाइम पे माइनस करता है। आ, तो एक नंबर मतलब हमारा जो एक नंबर पिन है ट्रिपल फाइव का, उस पर कंडेंसर का माइनस हमने लगाया, देन दूसरे नंबर पे हमने कंडेंसर का प्लस। तो इसमें जो कंडेंसर मैंने सिक्सटीन सिक्सटी थ्री वोल्ट का लगाया, ज़रूरी नहीं आप यही लगाते हो, आप इसको चेंज कर सकते हो।
और हमारा जो इसके बीच का बनने वाला पल्स होता है वो तीन नंबर पिन से आउट होता है। मतलब आप जानते हैं कि आउटपुट पिन हमारी तीन होती है ट्रिपल फाइव आई सी की, अगर नहीं जानते तो आपको मैं बता दे रहा हूँ। तो ट्रिपल फाइव आई सी पे क्लॉक जब बनती है तो वो हमारी बारह नंबर और ग्यारह नंबर पे आती है, ठीक है। यहीं पे हमारा सिस्टम जो है इसको डिटेक्ट करता है। मतलब अगर इसकी स्पीड को हम पहली आईसी जो स्पीड है ग्यारह बारह पे जो क्लॉकिंग करने जाती है, अगर इस स्पीड प्लस माइनस चेंज होने की स्पीड को डाउन कर देंगे तो इसमें चलने वाली लाइट्स की स्पीड भी डाउन हो जाएगी। देन चौदह नंबर जो हमारा है फाइव नाइन फाइव आई सी जो हमारी चौदह नंबर, उसको भी क्लॉक की बात है। अगर इसको डायरेक्टली हम प्लस या माइनस से शॉर्ट करके रखते हैं तो ये या तो आगे जाएगी या तो पीछे आ जाएगा, मतलब इसका पल्सिंग जो है। तो सेकंड आईसी को बिल्कुल डिक्टो ऐसे ही दिया, इस पर जो कैपेसिटर लगा हुआ उसी के अकॉर्डिंग ये आगे पीछे करेगा अपना पल्स। और चौदह नंबर नंबर पे हमारा एक क्लॉक और देगा। इस क्लॉक की स्पीड जितनी ज़्यादा होगी उतने ही मेथड इसमें चेंज होंगे, मतलब इसके मोड्स जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट हो जाएंगे। मतलब अगर ये धीमे धीमे प्लस माइनस होगा तो मोड्स अटके रहेंगे, मतलब Shift register हमारा काम नहीं करेगा। फाइव नाइन फाइव हमारा Shift register है, और चूंकि शायद सर्किट डायग्राम और वॉइस ओवर में मेरा मतलब थोड़ा सा आगे पीछे हो रहा है, इसलिए मुझे थोड़ी सी दिक्कत हो रही है बोलने में। वॉइस ओवर किया था बट बैकग्राउंड साउंड बहुत था, इसलिए मैं क्लियर नहीं बता पाया। देन वीडियो का स्पीड भी बढ़ाना पड़े क्योंकि अट्ठारह मिनट का वीडियो था, तो प्रॉब्लम हो गई। देन आगे मैं बताता हूँ इसके आउटपुट्स क्या क्या होते हैं और क्या क्या नहीं होते हैं, ठीक है। नौ नंबर जो हमने फाइव नाइन फाइव की छोड़ी है, इसको अगर हम चाहें तो आगे जो इसकी एक और आई सी फाइव नाइन फाइव लगाकर उसके ऊपर इसकी रेंज बढ़ा सकते हैं। मतलब अभी आठ चैनल है, इसको हम सोलह भी कर सकते हैं, बत्तीस भी कर सकते हैं। उसी के अकॉर्डिंग धीरे धीरे जितने चैनल्स आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। मतलब ये नौ नंबर अगर दूसरे चौदह नंबर पे जाएगा तो चौदह नंबर हमारी डेटा पिन होती है फाइव नाइन फाइव की Shift register की, देन उसी के अकॉर्डिंग काम करता है। देन यहाँ पे हमारा जो वन के का रेजिस्टेंस आप देख रहे हो एट नंबर पे पॉजिटिव पे लगाया है, ये आठ और सात नंबर पे हमने जोड़ा हुआ है, ठीक है। और वेरिएबल जो हमारा पॉट लगा हुआ है इस पे जो कोलैप्सिंग होगी, मतलब इसको चार्ज और डिस्चार्ज करने का काम कैपेसिटर के थ्रू ही करेंगे। और आई सी पाँच सौ पचपन के अंदर आप जानते हो इंटीग्रेटेड सर्किट होता है जो कि इसको चार्ज और डिस्चार्ज दोनों करता है। पाँच नंबर को ओपन करके रखा हुआ है, चाहते तो उसके ऊपर भी हम एक कैपेसिटर लगा सकते हैं, बट इसका कोई काम नहीं है यहाँ पे, इसलिए इसको इग्नोर कर दिया गया भाई किनारे, ठीक है। और वेरिएबल पॉट जो टेन के हंड्रेड के लगा हुआ है ना, इससे भी फ़र्क पड़ता है इसकी स्पीड पे। मतलब कैपेसिटर छोटा बड़ा भले ही हो गया, अगर अपने वेरिएबल पॉट लंबा चौड़ा कर दिया देन तो उसके अकॉर्डिंग भी इसका चलने का जो हिसाब किताब है बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो हमने जो कैपेसिटर था, कैपेसिटर का पॉजिटिव पिन नंबर दो पे दिया, फिर पिन नंबर दो को हमने छः नंबर पर शॉर्ट किया, देन ले जाके वेरिएबल का हमारा जो पॉट है उसके एक पॉइंट पर दे दिया। टेन के और वन के इसलिए लगाया हुआ है ताकि इसमें शॉर्ट सर्किट ना हो और एक निश्चित रेजिस्टेंस हमेशा बना रहे, नहीं तो भैया जैसे ही आप पॉट को घुमा के ज़ीरो करोगे और इसका काम खत्म हो जाएगा, मतलब शॉर्ट हो जाएगी ऐसी।
तो चार्जिंग और डिस्चार्जिंग को रोकने के लिए भाई ये करना पड़ा ताकि शॉर्ट सर्किट ना हो। और टेन के का पॉट और जो आप हंड्रेड के देख रहे हो ये डिफरेंट डिफरेंट आप यूज़ कर सकते हो, बट टेन के की जहाँ पे ज़रूरत थी वहाँ टेन ही के लगाया, ऊपर नीचे लगाने का कोई मतलब नहीं है, मतलब नॉर्मली जो मिल गया वो यूज़ कर डालने वाली बात है। देन आप कनेक्शंस में देख रहे हो ट्रिपल फाइव जो हमारी दोनों है, दोनों का मैकेनिज्म बिल्कुल सेम बना है। मतलब दोनों का काम क्या है, कैपेसिटर मतलब थ्री नंबर से हमको पल्स चाहिए, मतलब प्लस और माइनस चाहिए, वो भी कंटिन्यू, ठीक है। देन आगे के चलते आउटपुट पे आ जाते हैं, ठीक है। अब इसका आउटपुट स्टार्ट कहाँ से होता है, हमारा जो है आठ नंबर तक आप सीधा देख रहे हो जा रहा है, मतलब सोलह पिन की आईसी है, तो एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर, सात नंबर ही हमारे आउटपुट है। बट आउटपुट का चैनल वन जो हमारा स्टार्ट जो करता है वो पिन नंबर पंद्रह पे होता है, ठीक है। ये आप देख रहे हो यहाँ पे सारे कनेक्शंस। पिन नंबर पंद्रह पहले आती है, मतलब पिन नंबर फिफ्टीन, देन उसके बाद पिन नंबर वन आएगी, फिर टू आएगी, फिर थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, ऐसे करते सेवन तक जाता है। और हंड्रेड ओम का रेजिस्टेंस हमने इसके आगे लगा दिया सारे आउटपुट के। ये कनेक्शन आपको दिखा रहा हूँ, आप देख लो, मैंने ब्लू स्काई ब्लू कलर का मार्कर लिया हुआ है। तो जो भी हमारी यहाँ से आउटपुट निकल रही होती है, जनरली यहाँ पे भी इनडायरेक्टली क्लॉक होता है, मतलब माइनस का भी डिजिट चलता रहता है, बट उसकी ज़रूरत तो है नहीं आपको। तो यहाँ पे मैं जो कनेक्शन आउट किया हुआ उसके अकॉर्डिंग ही चलो, मतलब इसमें से पॉजिटिव आउट निकल रहा है जितने भी हमारे आउटपुट्स हैं, और हंड्रेड ओम का रेजिस्टेंस लगाया ताकि हैवी लोड्स ना जाए। देन आगे मैंने इसके ब्रिज रेक्टिफायर, मतलब सॉरी ब्रिज रेक्टिफायर नहीं, डायोड लगा के रखा हुआ I N चार हज़ार सात, ताकि ये सिर्फ पॉजिटिव को ही फॉरवर्ड करे और निगेटिव हमारा रुका रहे, ठीक है। इसी के चक्कर में हमने इसके आगे लगाया ताकि कुछ रिवर्स करंट या कुछ आना हो तो प्रॉब्लम ना हो। और आप उसके आगे मैंने लगाया इसके B T one thirty six, ठीक है। B T one thirty six में आप जान लो तीन टर्मिनल होते हैं। पहले वाला जो पिन होता है वो टी वन होता है, देन टी टू होता है, और उसके बाद एक पिन होता है गेट का। तो गेट पे हमें जब भी वोल्टेज देते हैं, कोई छोटा मोटा वोल्टेज, अब ये ट्रिपल फाइव मतलब सॉरी फाइव नाइन फाइव हमारी आईसी जो भी वोल्टेज देगी वो गेट पे जाएगा और देन गेट एक्टिव हो जाएगा। और ट्रायक का काम आप जानते हो फैन रेगुलेटर्स और कई सी चीज़ों में होता है वोल्टेज रेगुलेट करने के लिए, मतलब ये टू ट्वेंटी वोल्ट को डायरेक्ट कंट्रोल कर सकता है, बट इसको स्टार्ट होने के लिए थोड़ा सा वोल्टेज चाहिए होता है। वो जो थोड़ा सा वोल्टेज है वो चेजर के लिए वो हमारी फाइव नाइन फाइव आईसीज को प्रोवाइड करेगी, और जो कि फिल्टर होके हमारे डायोड के थ्रू बिना रिवर्स के गेट पे जाएगा, देन गेट हमारा एक्टिव हो जाएगा। बट सारे मैकेनिज्म में आपको एक चीज़ बताता हूँ कि ये सब सर्किट तब तक ऑपरेट नहीं होगा, मतलब B T one thirty six two twenty volt पर डायरेक्ट तब तक स्टार्ट नहीं होगा जब तक इसको एक ग्राउंड ना दिया जाए, मतलब आपके सर्किट से ग्राउंड, ग्राउंड का मतलब न्यूट्रल सप्लाई पे। तो टी वन टी टू जो हमारा लगा हुआ है उसमें से एक पॉइंट अभी हम उठाते हैं, तो टी वन टी टू हमारा आउटपुट पे लेना है। तो पहले हम आपको टी वन और टी टू का कनेक्शन दिखाते हैं। हमारे पास जितने भी B T one thirty six हैं सारे टी वन को हमने एक साथ कनेक्ट कर लिया, मतलब एक साथ, और इस पर लाइन या न्यूट्रल, मतलब टू ट्वेंटी वोल्ट का फेस या न्यूट्रल दे देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना है उसके ऊपर। बट ये जो फ्रेश और न्यूट्रल है ये हमारा टी टी टू के ऊपर से आउट होगा, मतलब सेकंड वाले पिन से। और मैंने आपको बताया था ग्राउंड देना ज़रूरी है, तो पिन नंबर वन जो हमारी है उस पर लाइन या न्यूट्रल मतलब फेस दोनों में से एक वायर हम उठा के दे देंगे। मतलब टी वन का जो तार भी है उसको उठाना है और एक नंबर पे दे देना है। अब सोच रहा होगा कि आपका सर्किट उड़ जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि B T one thirty six इसको एक सेपरेट सप्लाई दे रहा है, बट आप सर्किट को छुओगे तो आपको शॉक लगेगा। इसके प्लस माइनस में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, मतलब ये जेन्युइन बिल्कुल ऐसे ही रहेगा। तो जितनी बार भी मतलब आप अगर ग्राउंड नहीं दोगे तो ये ट्रिगर नहीं होगा एक भी बी टी वन थर्टी सिक्स। तो ये मान लीजिए हमने लाइन दे दी है इस पर टी वन पे, देन टी टू से आउटपुट लेने पर टी टू पे आउटपुट तभी मिलेगा हमें जब हमारे डायोड के थ्रू गेट पिन पे कुछ वोल्टेजेस हैं, ठीक है। जैसे ही वोल्टेजेस आएगा तो ये टू ट्वेंटी वोल्ट पूरा पास कर देगा दूसरी तरफ। और अगर हमने एक साइड में न्यूट्रल यूज़ किया है तो दूसरे साइड में फेस, और देन ये जो 220 वोल्ट 220 वोल्ट आउट लिखा हुआ है ये आप समझ लो बल्ब है हमारे। तो बल्ब बल्ब का काम करते हैं ख़त्म, थोड़ा सा आगे आ जाते हैं। तो ये हमने ले लिया है भैया उठा के यहाँ पे न्यूट्रल लाइन, मतलब फेस और न्यूट्रल आता है 220 वोल्ट में। तो न्यूट्रल हमने सारे एक बल्ब में या सीरीज़ में लगा दिया। देन टी टू से हम लाइन ले रहे हैं और टी वन को हमने कनेक्ट कर दिया है अपना फेस लाइन में, ठीक है। तो सारे आउटपुट्स देखिए कैसे निकल रहे हैं। तो टी टू से हमने बारी बारी सारे आउटपुट निकल गए हैं और भाई थोड़ा सा बड़ा अजीब सा फील हो रहा है एक्चुअली वीडियो और मेरे बोलने में थोड़ा सा डिफरेंशियल हो रहा है, बट हम आपको बता वही रहे हैं जो इसमें हो रहा है। तो जो भी परेशानी हुई हो उसके लिए सॉरी भाई। तो सारे कनेक्शन दे दिए हैं और डायोड्स भी हमारे लगे हुए हैं। तो अब जितनी बार भी हमारी पल्सेज आगे पीछे होंगे देन उसी के अकॉर्डिंग फाइव नाइन फाइव हमारा शिफ्टिंग करेगा, और शिफ्टिंग होने के बाद जो भी हमारा पॉजिटिव आउटपुट निकलेगा थ्री वोल्ट का, वो हमारी गेट सप्लाई को स्टार्ट करेगा और ये सारा मैकेनिज्म रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो यही सब सर्किट था, इसमें कुछ एडिशनल नहीं था, कुछ ऐसा नहीं था कि जो ना समझ सको। तो मेन सर्किट डायग्राम यही है। कैपेसिटर्स आप इसका चेंज करके इसकी स्पीड को और तेज़ी से आगे पीछे कर सकते हो, वेरिएबल पॉट को चेंज करके भी आप आगे पीछे कर सकते हो स्पीड। बट 595 जो हमारी आईसी है ये 5 वोल्ट से ज़्यादा की करंट पे ऑपरेट नहीं होती है, और बी टी वन थर्टी सिक्स जो हमारा है ये 220 वोल्ट पे आसानी से ऑपरेट हो जाता है। और एक चैनल 300 वाट का लोड लेके चलने के लिए कैपेबल है, मतलब आराम से चला सकता है, इंडक्टिंग लोड नहीं भैया, नॉर्मल लोड, ठीक है। तो 300 वाट के ऊपर का लोड लेना है तो आप हाई फाई थोड़ा सा चेजर डाल दो, काम खत्म। तो बस वीडियो और सर्किट डायग्राम यहीं तक था, और सर्किट डायग्राम आगे भी ये देख लो आप, एच डी सर्किट डायग्राम है। तो सारी बातें हमने जो बोलनी थी आपको बताई अच्छे तरीके से, और मुझे पता है शायद आपको समझ में नहीं आया होगा, आप परेशान भी होगे, बट कोशिश की जो हो सकता था वो करने की। काफ़ी दिन से ये पड़ा हुआ था, तो आज वीडियो डिलीट करने से पहले मुझे लगा कि पोस्ट कर देना चाहिए ताकि शायद आपके काम आ जाए। तो बस वीडियो यहीं तक था। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब नहीं भी करेंगे इस बार तो चलेगा। और ग्रूट की तरह ध्यान लगा के बात सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा है, वहाँ से आप हमसे हेल्प ले सकते हैं और कमेंट करके। तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें।